हेलो नमस्कार, welcome to InculcateLearning. तो आज हम बात करेंगे NCERT के बारे में, जिसकी बुक्स हम जो है स्कूल लेवल पे पढ़ते आए हैं। National Council of Educational Research and Training, ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है और 1961 में जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको एस्टेब्लिश किया। किस लिए एस्टेब्लिश किया? असिस्ट और एडवाइस करने को। अब ये असिस्ट और एडवाइस किसको करेगी? सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को। किस चीज़ पे एडवाइस करेगी, किस चीज़ पे असिस्ट करेगी? तो पॉलिसीज और प्रोग्राम्स बनाने में क्वालिटी इंप्रूवमेंट के लिए, किस लेवल पे? स्कूल education के लिए। जैसे हम यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन पढ़ते हैं तो वो यूनिवर्सिटी लेवल के लिए होता है। NCERT जो है वो पॉलिसीज और प्रोग्राम्स बनाएगी स्कूल लेवल की जो education है उसकी क्वालिटी इंप्रूवमेंट के लिए। अब इसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो ये जो policy, programme, quality improvement, school education, इन्हीं चीज़ों के अराउंड घूमेंगे। मतलब जितने भी ऑब्जेक्टिव्स, जितने भी फंक्शंस आप कहीं भी पढ़ेंगे वो मोस्टली जो है वो इसी के अराउंड दिखेंगे आपको कि ये उसका जो मेन मोटो होगा कोई भी फंक्शन का वो यही होगा कि ये quality improvement in school education पे वर्क कर रहे हैं। अब देखते हैं इनके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में। जो दो तीन मेजर ऑब्जेक्टिव हैं जो हमें मतलब याद रखने ही हैं, चाहे नींद से उठा के कोई पूछे, वो है कि ये नोडल एजेंसी की तरह काम करती है। किस चीज़ के लिए? यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री education के गोल को अचीव करने के लिए। अब universal universalisation of elementary education क्या है? यानी कि अप टू एलिमेंट्री education जो है वो यूनिवर्सलाइज होनी चाहिए, यानी 14 की एज तक education सबको मिलनी चाहिए, बेसिक education का सबका फंडामेंटल राइट है, ठीक है। तो ये जो है नोडल एजेंसी है इसको कम, इस गोल को अचीव करने में। दूसरा है कि ये इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी है किस लिए? बायलेटरल कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम्स के लिए। बायलेटरल मतलब दो साइड से, यानी एक इंडिया और दूसरा अगर किसी कंट्री के साथ, ग्रुप में नहीं, ग्रुप में होता है जब हम कई कंट्रीज को इंक्लूड कर लेते हैं, लेकिन बायलेटरल होगा कि दो साइडेड, बट टू साइडेड, ठीक है। तो बायलेटरल कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम्स करेंगी ये विद अदर कंट्रीज, किस फील्ड में? ऑब्वियसली स्कूल education के फील्ड में। तो इस चीज पे भी इनका फोकस रहेगा। उसके बाद है undertake, promote and coordinate research in the areas related to school education. मैंने आपको यहाँ भी बताया था कि इसके सारे ऑब्जेक्टिव स्कूल education के क्वालिटी इंप्रूवमेंट, कोलैबोरेशंस, रिसर्च, उन चीजों से रिलेटेड होंगे। तो ये क्या करेगी? रिसर्च से रिलेटेड जो है प्रमोट करेगी, कोऑर्डिनेट करेगी, जो भी रिसर्च जो है वो स्कूल education के फील्ड में होगी।
फिर है ये प्रिपेयर करेगी और पब्लिश करेगी किसको, मॉडल टेक्स्ट बुक्स को, जो NCERT की बुक्स हम पढ़ते हैं उनके बारे में बात हो रही है। कोई भी न्यूज़ लेटर हो या डेवलप करेगी एजुकेशनल किट्स, बेसिकली वही सेम चीज स्कूल education के लिए। फिर है ऑर्गेनाइज करेगी प्री सर्विस और in service teacher training. Pre service यानी कि जब आप जब गवर्नमेंट जॉब लगती है उससे पहले जो टीचर्स को ट्रेनिंग मिलती है, प्री सर्विस सर्विस से पहले, और इन सर्विस यानी सर्विस के दौरान। तो ये जो है जगह जगह पे डाइट्स वगैरह जो डाइट होती हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, उनके अंडर जो है ये प्रोग्राम चलता रहता है। तो इन सर्विस ट्रेनिंग प्री, तो ये अकेले नहीं करते, कोलैबोरेट करके करवाते हैं जो इन सर्विस या प्री सर्विस होती है SCERT डाइट्स इनके साथ, जो हम ये educational bodies भी बाद में पढ़ेंगे। फिर है डेवलप करती है और डिसेमिनेट, डिसेमिनेट यानी कि स्प्रेड करना किस चीज को, innovative educational techniques and practice, कि आप कितना इनोवेटिवली जो है स्कूल लेवल पे बच्चों को पढ़ा सकते हैं ताकि वो इस तरह से जो है सीखें, चीज़ों को लर्न करें कि वो बहुत रेयर ही कभी भूलें उनमें से। मेमोराइजेशन की बजाय आप प्रैक्टिकल लाइफ से जोड़ के चीज़ों को पढ़ाएं, इनोवेटिवली जो है education को उनके दिमाग में डालें। फिर है act as clearing house for the ideas and information in matters related to again school education. फिर है collaborate and network with state educational department, जो हमने यहाँ बात की थी, जैसे प्री सर्विस इन सर्विस में स्टेट एजुकेशनल डिपार्टमेंट जैसे SCERT है या डाइट्स हैं या कोई और अदर NGO है या कोई और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, कोई प्राइवेट स्कूल्स हैं, तो उनके साथ जो है ये कोलैबोरेट करेंगे, उनको अप्रोच करेंगे और बेसिकली स्कूल education की क्वालिटी को इम्प्रूव करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। फिर है interacts and work with international organisation, जैसे हमने यहाँ बायलेटरल की बात की थी, वैसे ही ये बाकी कंट्रीज के साथ भी जो है वो कोलैबोरेट करेंगे, इंटरेक्ट करेंगे, ताकि कल्चरली भी जो है हम कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम्स कर सकें। स्कूल education, स्कूल लेवल पे जो है हम इन education के फील्ड में, स्पोर्ट्स के फील्ड में और जो है कल्चर के कल्चरल एक्टिविटीज़ जो हैं उन चीज़ों के लिए हम बढ़ावा दे सकें। उसके बाद है नेशनल और रीजनल इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनके साथ भी, यानी कि ये इंटरनेशनल की बात की हमने, वैसे ही नेशनल और रीजनल इंस्टीट्यूट्स के साथ भी ये कोलैबोरेट करेगी। एक और चीज़ है कि बहुत कुछ एक साइट्स हैं, ऐप्स हैं जो इसके NCERT के अंडर काम करते हैं, यानी कि ये NCERT उनके कोऑर्डिनेटर्स में से एक है। फॉर एग्जाम्पल स्वयं पोर्टल के बारे में हम सबको पता है, जब हम स्वयं पढ़ेंगे डिटेल में तो उसमें हमें पता चलेगा कि ये नाइन जो है, जैसे NCERT है, ऐसी ऐसी अलग अलग educational bodies जो हैं नेशनल लेवल पे, उनके उन वो जो नाइन educational bodies हैं वो इसको कोऑर्डिनेट करती हैं। तो स्वयं के कोऑर्डिनेशन में जो नौ में से एक एजुकेशनल बॉडी है वो NCERT है जो इसको कोऑर्डिनेट करती है। ऐसे ही माई गवर्नमेंट ऐप जो है, फिर पाठशाला ऐप, data dot government dot in जो वेबसाइट है, तो कुछ एक साइट्स और ऐप्स जो हैं वो NCERT के अंडर काम करती हैं। आप कभी NCERT की वेबसाइट ओपन करके देखेंगे तो उसमें नीचे जाके लास्ट में जो है कुछ एक ऐप्स और उनके लिंक्स मिलते हैं। तो आप वो उसका मतलब है कि ये सारी की सारी एप्लीकेशंस, ये सारी की सारी साइट्स जो हैं वो NCERT उनके या तो कोऑर्डिनेट करती है या वन ऑफ द कोऑर्डिनेटर होती है। ठीक है, तो ये था NCERT के बारे में। जो इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी ज़रूरी है वो है 1961। उसके बाद तो हमें मोस्टली सारी चीज़ें याद हो ही जाएंगी कि ये स्कूल education से रिलेटेड है। So this was all about NCERT। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए InculcateLearning को। Thank you so much for watching.